नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel shriram maths पर। तो देखिए, आज हम भारतीय संविधान सभा से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग या भागों में आर्थिक न्याय को संविधान का लक्ष्य घोषित किया गया? तो प्रस्तावना और नीति निर्देशक सिद्धांत में आर्थिक न्याय को संविधान का लक्ष्य घोषित किया गया। तो ऑप्शन जो बी है वो इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट answer हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम यहाँ पर। भारत के संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत है। तो भारत के संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का जो स्रोत है वो है न्यायिक व्यवस्था। तो जो ऑप्शन बी है वो इसका यहाँ पर राइट answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान की उद्देशिका में उल्लेखित हम भारत के लोग संविधान की निम्नांकित विशेषता से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है। तो संप्रभु राज्य, तो जो ऑप्शन सी है वो इसका यहाँ पर राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान के स्रोतों के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो अर्ध संघात्मक सरकार स्विट्जरलैंड से, तो ये यहाँ पर सही नहीं है। कानून निर्माण की प्रक्रिया ये ग्रेट ब्रिटेन से ली गई है, तो ये बिल्कुल सही है। राज्य नीति के निदेशक तत्व है आयरलैंड से लिए गए हैं, ये भी बिल्कुल सही है। न्यायिक पुनरावलोकन ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। तो देखिए यहाँ पर हमसे पूछा था कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो अर्ध संघात्मक सरकार स्विट्जरलैंड से लिया गया, ये यहाँ पर क्या है, राइट answer हमारा हो जाएगा, क्योंकि हमें सुमेलित नहीं बताना है। तो कौन सा सही नहीं था यहाँ पर, पहला सही नहीं है, तो ए ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो देखिए जो संविधान सभा की प्रथम बैठक है वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। तो ऑप्शन जो सी है वो इसका यहाँ पर राइट answer हो जाएगा। ये इसकी प्रथम बैठक थी। यदि सेकंड बैठक की बात करें तो वो इसके ठीक दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। और यदि बात करें हम इसकी तृतीय बैठक की या तीसरी बैठक की, तो वो इसके दो दिन बाद 13 दिसंबर 1946 को हुई थी। तो यहाँ पर हम बैठक की बात कर रहे हैं। इसके अलावा यदि हमसे पूछा जाए कि संविधान सभा कब गठित की गई थी, तो वो जुलाई 1946 में की गई थी, जुलाई 1946 में। ओके, तो प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को, दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को और तीसरी बैठक जो है वो 13 दिसंबर 1946 को की गई थी। इसके अलावा हमें यह भी ध्यान में रखना है कि जो पहली बैठक हुई थी इसमें जो अध्यक्ष बनाया गया था संविधान सभा का वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ओके, तो चलो आगे हम स्टार्ट करते हैं। तो अगला है, निम्न में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। तो ऑप्शन जो बी है वो इसका राइट answer हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू।
अगला क्वेश्चन देख लिए, जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत किस देश से हुई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर क्या होगा, राइट answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान सभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन से कथन सही हैं? तो देखिए, पहला है कि यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी। दूसरा है यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। यह बहुदलीय संरचना नहीं थी। यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी। तो हमें ये बताना है कि इनमें से कौन से कथन सही हैं। तो देखो, पहला है कि यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, तो ये बिल्कुल सही है, तो ए इसका सही है। दूसरा देखिए, यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, तो ये बिल्कुल प्रत्यक्ष निर्वाचन से नहीं बनाई गई थी, तो दूसरा ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा देखिए, यह बहुदलीय संरचना नहीं थी, यह बहुदलीय संरचना नहीं थी बोला है, यदि थी बोला होता तो ये सही हो जाता, क्योंकि जो संविधान सभा थी ये बहुत से दलों से निर्मित की गई थी, जिसमें देशी रियासतों के भी शामिल थे, मुस्लिम उसके भी शामिल थे, कांग्रेस लीग के भी शामिल थे, तो बहुदलीय संरचना थी, जबकि यहाँ बोला नहीं थी, तो जो सह है वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तीसरा है यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि संविधान सभा में कई समितियां बनाई गई थी, जैसे प्रारूप समिति है, झंडा समिति है, तो कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी, तो द भी इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो कौन कौन से सही है, ए और द इसका सही हो जाएगा, तो पहला ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के आधार पर कब हुआ था? तो जुलाई 1946 ईस्वी में, हमने पहले ही डिस्कस किया है ये। तो जुलाई 1946 ईस्वी में जो कैबिनेट मिशन के आधार पर संविधान सभा का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को हुआ था, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। और प्रथम अधिवेशन या प्रथम बैठक में इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर सच्चिदानंद ने। तो जो ऑप्शन बी है वो इसका राइट answer हो जाएगा। देखिए, सीनियरिटी के आधार पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को प्रथम अधिवेशन का अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन इसके बाद में जो स्थायी अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था, लेकिन प्रथम अधिवेशन में इसकी अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने, जो सबसे सीनियर थे। ओके, तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट answer होगा। अगला देखिए, संविधान सभा को संविधान तैयार करने में कुल कितना समय लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट answer हो जाएगा।
अगला देखिए, संविधान सभा के सदस्य कौन थे? जवाहरलाल नेहरू तो थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तो ये भी थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, तो सभी जो हैं वो संविधान सभा के सदस्य थे। तो इसका राइट answer हो जाएगा द सभी। अगला देखिए, बी एल मित्र की जगह किसे प्रारूप समिति में सदस्य बनाया गया था? तो एन माधव राव को। तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा कि बी एल मित्र की जगह प्रारूप समिति में सदस्य किसको बनाया गया था? एन माधव राव को। तो देखिए, दो सदस्यों को चेंज किया गया था। प्रारूप समिति में सात सदस्य थे और प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो दो सदस्यों की जगह दो नए सदस्य को लिया गया था, तो कौन-कौन से हैं वो हम आगे यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगला है, भारतीय संविधान को बनाने के लिए कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो देखिए, भारतीय संविधान को बनाने के लिए कुल बारह अधिवेशन हुए थे, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इन बारह अधिवेशन में से चार अधिवेशन भारत विभाजन से पहले हुए थे। भारत विभाजन से पहले, भारत विभाजन से पहले चार अधिवेशन हुए थे और भारत विभाजन के बाद में कितने अधिवेशन हुए? आठ अधिवेशन हुए थे। ओके, नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन प्रारूप समिति के सदस्य थे? तो पहले हम देख लेते हैं कि प्रारूप समिति के जो सदस्य थे वो कौन-कौन थे, उसके बाद में हम देखते हैं आगे। तो देखिए, प्रारूप समिति के सात सदस्य थे। कौन-कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर, तो भीमराव अंबेडकर जो हैं वो प्रारूप समिति, समिति के क्या थे? अध्यक्ष भी थे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसके अलावा जो बाकी छः हैं वो कौन-कौन थे? अल्लादी कृष्णा स्वामी अयंगर, एन गोपाल स्वामी अयंगर, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी, एन माधवराज। तो देखिए, जो एन माधवराज हैं यह बी एल मित्तल के स्थान पर आए थे, जबकि टी टी कृष्णाचारी है यह डी पी खेतान के स्थान पर आए थे। ये भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, अभी पीछे क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था। तो जो एन माधवराव है यह बी एल मित्तल के स्थान पर आए थे। ओके, और जो सातवें थे वो थे मोहम्मद सादुल्ला। तो यहाँ पर देखिए, कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन गोपाल स्वामी अयंगर, तो ये जो सभी हैं वो प्रारूप समिति के सदस्य थे। तो ऑप्शन डी जो है इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो अभी हमने देखा पीछे कि प्रारूप समिति में जो टोटल सदस्यों की संख्या थी वो कितनी थी? सात थी। तो इसका जो राइट answer है वो कितना हो जाएगा? सात, सी ऑप्शन। अगला देखिए, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा की प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष हैं वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो बी ऑप्शन इसका यहाँ पर राइट answer हो जाएगा।
अगला है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब आयोजित की गई थी? तो 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। और मैंने बताया कि पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को, दूसरी इसके दो दिन बाद 11 दिसंबर को, और तीसरी इसके दो दिन बाद 13 दिसंबर को। ओके, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के जो स्थायी अध्यक्ष हैं वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो सी ऑप्शन इसका राइट answer हो जाएगा। देखिए जो डॉक्टर सच्चिदानंद है, ये प्रथम अधिवेशन जो हुआ था, प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, उसकी अध्यक्षता की थी, लेकिन ये अस्थायी सदस्य थे। इसके जो संविधान सभा के स्थायी सदस्य हैं वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था, जबकि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान कब लागू या प्रभावी किया गया था? तो देखिए यहाँ पर दो डेट होती है, एक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और एक है 26 जनवरी 1950। तो यदि पूछा जाए कि कब लागू या प्रभावी किया गया था तो ये 26 जनवरी 1950 को किया गया था। लेकिन हमसे पूछा जाए कि आंशिक रूप से कब लागू हुआ था या फिर कब अंगीकृत किया गया था, तब हमारा answer होगा छब्बीस जनवरी, सॉरी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम। तो देखिए यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के 15 अनुच्छेद, संविधान के 15 अनुच्छेद जिसमें से नागरिकता, अंतरिम संसद तथा संक्रमणकालीन उपबंध लागू किए गए थे। तो आंशिक रूप से जो संविधान है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ था, लेकिन संपूर्ण संविधान जो है वो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। तो भारत का संविधान कब लागू या प्रभावी किया गया, तो हमारा answer होगा 26 जनवरी 1950 को। और यदि हमसे पूछा जाए कि आंशिक रूप से कब लागू हुआ या यूं बोलें कि कब अंगीकृत किया गया, तो आएगा इसका answer 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, स्वतंत्र भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? तो देखिए कब पारित किया गया था ये पूछा है, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो इस कंडीशन में जो हमारा answer है वो होगा ए ऑप्शन, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है वो भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। ओके, तो ठीक है दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई नया अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, thank you.